नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ का भूगोल। और छत्तीसगढ़ के भूगोल में भी अगर देखेंगे तो छत्तीसगढ़ के भूगोल में आज हम पढ़ने वाले हैं छत्तीसगढ़ में अपवाह प्रणाली तथा जलप्रपात। मतलब हम देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में कितने आपके पास ड्रेनेज सिस्टम है और कितने वाटरफॉल आपको मिलते हैं और कहां कहां मिलते हैं करके। क्लियर जी? आप देखोगे अगर छत्तीसगढ़ पीएससी देखो, छत्तीसगढ़ व्यापम देखो, अब तो आपका जो एसआई है ये भी व्यापम का पेपर से क्या हो गया जी, संबंधित हो गया है। तो आपको देखना है कि वो किस प्रकार से प्रश्न पूछता है और आपको किस प्रकार से चीजों को डील करना है। क्लियर जी? तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का। क्लियर जी? तो देखते हैं पहला प्रश्न हमारे लिए, पहला प्रश्न क्या चीज है। पहला प्रश्न हम देख रहे हैं, पहले प्रश्न में क्या बोल रहा है, राज्य की सबसे बड़ी अपवाह प्रणाली कौन सी है। <clears throat> देखिए भाई, आप चीजों को ऐसे रटेंगे नहीं बनेगा, ठीक है। पहले तो मैं आपको बता देता हूं, महानदी महा नदी है और वो भी बड़ा नदी है, तो इसीलिए हम क्या बोल रहे हैं उसको महानदी। तो जान जाना भाई, सबसे बड़ी की बात कर रहे हैं ना, सबसे बड़ा आपके लिए जो ड्रेनेज सिस्टम है, अपवाह प्रणाली है, वो आपके लिए कौन सा है, महानदी। क्लियर जी? <clears throat> अब एक काम करते हैं, देखते हैं कि राज्य में कुल कितने आपके पास क्या है जी, ड्रेनेज सिस्टम है, आपके पास अपवाह प्रणाली है। क्लियर जी? आपको चार तो यही मेंशन है, हमको देखना है पांचवा। क्यों पांचवा कौन है? देखिए <clears throat> अपन क्या करते हैं, सबसे पहले एक मैप ड्रॉ करते हैं और मैप के थ्रू जानने की कोशिश करते हैं कि कौन सा ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह प्रणाली किधर किधर आता है। क्लियर जी? तो सबसे पहले तो आपको क्या बनाना पड़ेगा भाई, छत्तीसगढ़ का मैप बनाना पड़ेगा। क्लियर जी? तो आप छत्तीसगढ़ का मैप धीरे धीरे बनाना सीखे। क्लियर? ये ऐसा रफ बनाए भाई, अभी आप चित्रकला प्रतियोगिता में नहीं आए सर एकदम सुघर बनाना है, ऐसा कुछ नहीं है भाई, बस हमारा काम चलना चाहिए। क्लियर जी? ये देखिए, ठीक है, आप देख रहे हैं अपन सबसे पहले क्या हमको देखना है एक अपवाह प्रणाली जिसे हम क्या बोल रहे हैं, महानदी अपवाह प्रणाली। ये जो महानदी अपवाह प्रणाली है, सबसे पहले आपके लिए कहाँ, धमतरी से इसका उद्गम होगा। अभी सब बताऊंगा कौन से जगह में उद्गम होता है, कौन सी पहाड़ी में उद्गम होता है, किन किन जिलों से जाता है, कौन कौन से जिले में कौन कौन सा डैम बनता है और कौन नदी के किनारे कौन कौन सा आपके लिए बैंक ऑफ सिटी है या किनारे स्थित शहर है और कौन से भगवान बैठे हैं, कौन से महादेव बैठे हैं, सब के ऊपर चर्चा होगा। लेकिन थोड़ा धैर्य बना के रखे, थोड़ा पेशेंस बना के रखे। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? देखिए हमको देखना है महानदी। महानदी जो है सुक्तिमती पर्वत, क्या बोला आपको मैं, सुक्ति मती पर्वत आपके लिए कहाँ, सिहावा नगरी, ये कहाँ पड़ता है आपके लिए, धमतरी जिला में। धमतरी जिला से क्या होगा, इसका उद्गम होगा, ये थोड़ा सा कांकेर जाएगा, बालोद जाएगा, बालोद के बाद फिर कहाँ जाएगा, धमतरी, उसके बाद थोड़ा रायपुर, थोड़ा गरियाबंद, थोड़ा आपके लिए कहाँ जाएगा, महासमुंद, और इससे होते हुए वो कहाँ चलेगा जाएगा, जांजगीर चांपा, और जांजगीर चांपा होके कहाँ चले जाएगा, रायगढ़, और रायगढ़ के बाद वो कहाँ चले जाएगा, उड़ीसा। क्लियर जी। <clears throat> ये हो गया आपके लिए पहला ड्रेनेज सिस्टम। अभी सब बताऊंगा, टेंशन मत लो सर कैसे हो गया, सब बताऊंगा। दूसरा अपन देखते हैं गोदावरी अपवाह प्रणाली। तो गोदावरी जो नदी है उसका अपन उद्गम देखें तो इसका उद्गम उद्गम कहाँ से हुआ है भाई आपके लिए, त्रयंबक की पहाड़ी, नासिक जिला आपके लिए महाराष्ट्र से होता है। <coughs> ये आपके लिए नदी कौन सा, <coughs> गोदावरी। क्लियर जी। आप बोलोगे सर ये छत्तीसगढ़ का कैसे पार्ट होगा, तो भाई छत्तीसगढ़ की और जो इसकी सहायक नदी है, जैसे इधर से आपके लिए आएगा कौन सा एक नदी, इंद्रावती, यहीं से आएगा एक नदी आपके लिए कौन सा, सबरी, इधर से आएगा क्या आपके लिए एक नदी बोर्डिंग, सब नदी आएगा ना, तो ये भी किसका पार्ट हो गया, गोदावरी। उसके बाद दिख रहा है क्या, सोन गंगा अपवाह प्रणाली। तो भाई इस साइड ये देखिए, ये अब मैकल के बारे में थोड़ा चर्चा किए थे क्या, मैकल आपके लिए राजनांदगांव जिला और मुख्य रूप से आपके कहाँ कवर्धा में मिलता है करके, तो ये है आपके लिए मैकल पर्वत इस साइड। तो यहाँ से आपको दो नदी का उद्गम होगा, एक नदी होता है आपके लिए कौन सा, सोन नदी, ऐसा ये है क्या, सोन गंगा अपवाह प्रणाली, सोन गंगा अपवाह प्रणाली। <coughs> आपके लिए एक नदी का और उद्गम होता है। यहीं से एक नदी निकलती है कौन सी, नर्मदा। ठीक है जी, नर्मदा अपवाह प्रणाली। ये हो गया आपके लिए चार अपवाह प्रणाली। पांचवा एक और आपके पास अपवाह प्रणाली है, वो है आपको इधर। तो इस साइड जो अपवाह प्रणाली है, इस अपवाह प्रणाली को बोलते हैं ब्राह्मणी अपवाह प्रणाली। तो ये हो गया चौथा। पांचवा आपके लिए कौन सा, ब्राह्मणी अपवाह प्रणाली। अब देखते हैं कि कौन सा जो अपवाह प्रणाली है कितना अपने लिए हिस्सा कवर करता है या कितना एरिया को कवर करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बेसिन। अब आप देखोगे महानदी अपवाह प्रणाली है, ये सबसे पहले तो पूरा दुर्गा को खाएगा, उसके बाद पूरा आपके लिए कौन सा, रायपुर, और रायपुर के साथ देखना है हमको कौन सा, बिलासपुर। चूंकि हम देख चुके थे महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ का मैदान आपके लिए सबसे बड़ा प्राकृतिक प्रदेश था ना, उसी में है आपके लिए कौन सा, महानदी अपवाह प्रणाली <coughs> तो वो जो आपके लिए महानदी बेसिन था लगभग कितना था, पचास दशमलव तीन चार प्रतिशत भाई। तो ये है आपके लिए लगभग fifty six point one six percent. ये आपके लिए कौन सा है, महानदी अपवाह प्रणाली। देखते हैं गोदावरी, गोदावरी आपके लिए कहाँ किसको कवर कर रहा है, दंडकारण्य के पठार को। तो दंडकारण्य का जो पठार था वो लगभग कितना था भाई आपके लिए, अट्ठाईस दशमलव कितना था आपके लिए, नौ एक प्रतिशत। तो ये है आपके लिए अट्ठाईस दशमलव छह प्रतिशत लगभग। उसके बाद देख रहे हैं कौन सा, सोनगंगा अपवाह प्रणाली। ये है आपके लिए सोनगंगा अपवाह। ये केवल आपके लिए पूर्वी <coughs> पूर्वी बघेलखंड का जो पठार है या सरगुजा बेसिन है उसको कवर करता है। तो सरगुजा बेसिन हमारे लिए लगभग कितना था, सोलह दशमलव एक छह प्रतिशत। तो आपको याद रखना तेरह दशमलव एक छह प्रतिशत लगभग आपके लिए कौन है, सोनगंगा अपवाह प्रणाली। लगभग बोल रहा हूं भाई, बुक में आप देखोगे इधर 56 दिखाई देगा, इधर 28 दिखाई देगा, इधर थर्टी, थर्टीन दिखाई देगा, और वो जो इधर का परसेंट है किसी में इसमें कम करेगा, किसी में इसमें ज्यादा, किसी में इसमें कम, किसी दूसरे में ज्यादा। तो इधर का परसेंटेज <laughs> थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन ये कांस्टेंट रहता है भाई, ठीक है। तो आपको लमसम लगभग अप्रॉक्स पूछेगा। क्लियर जी, आगे चले क्या आपको रखना है नर्मदा अपवाह प्रणाली। तो ये नर्मदा जो अपवाह प्रणाली है <coughs> देखिए भाई ये बस तो है, और ये छत्तीसगढ़ के बाहर है क्या आपके लिए, अमरकंटक का जो पूरा पठार है सतपुड़ा का हिस्सा है, और जो अमरकंटक का पठार है उसी के बाद आपको क्या मिलता है जी, मैकल पर्वत। तो नर्मदा नदी पूर्ण रूप से कहाँ, पश्चिम दिशा में बहती है, लेकिन आप छत्तीसगढ़ के जितने नदियों को देखोगे लगभग जो नदियां हैं सब किधर, पूर्व दिशा की ओर बहती है। देख लीजिए इधर अगर आप महानदी को देखोगे, ब्राह्मणी भी आएगा, फिर किधर चल देता है, पूर्व दिशा में। आपके लिए सोनगंगा पहले उत्तर में जाता है, फिर लास्ट में कहाँ चल जाता है वो, पूर्व दिशा में। सब के सब है नहीं, क्योंकि छत्तीसगढ़ का जो ढाल है किधर है, पश्चिम से पूर्व दिशा। पूछा हुआ प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ का या मैकल पर्वत का <coughs> जो ढाल है किस दिशा में है, आपको याद रखना पश्चिम से पूर्व। तो भाई जिधर ढाल रहेगा पानी भी तो उधर ढूलेगा क्या, उधर फ्लो करेगा, उधर प्रभावित होगा क्या, प्रवाहित होगा क्या। तो आपको याद रखना कि छत्तीसगढ़ क्या पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर क्या हुआ है भाई, ढाल है, ऐसे स्लोप बना हुआ है। क्लियर जी, आपको याद रखना ये, आपको याद रखना नर्मदा अपवाह प्रणाली केवल एक दो नदी क्या करते हैं इसमें जाके विलय हो जाता है, उसका विसर्जन हो जाता है, डिस्चार्ज कर देते हैं। तो ये है लगभग 0.55%। आपको याद रखना है लास्ट में कौन सा, ब्राह्मणी।
अपवाह प्रणाली। तो ये जो ब्राह्मणी अपवाह प्रणाली है ये लगभग एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत है भाई। क्लियर। तो आपको ये क्या पूछ सकता है, छत्तीसगढ़ के जितने अपवाह प्रणाली उसको बढ़ते से घटते क्रम या घटते से बढ़ते क्रम में आपको पूछ सकता है। तो आपको सब प्रश्न के लिए रेडी रहना, ऐसे नहीं भाई आप याद कर लिए सर कि छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी अपवाह प्रणाली कौन सी है, आप इसको याद तो जरूर कर सकते हो लेकिन समस्याएं आपको हो सकती है। तो सब चीजों को पढ़ते चले, धीरे धीरे बढ़ते चले। आगे चले क्या जी, आपके लिए ये प्रश्न पूरा क्लियर हो गया। आगे चले क्या, <coughs> देखिए आपको एक चीज और पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ का जो उत्तरी हिस्सा है या सरगुजा बेसिन है कौन से अपवाह प्रणाली का हिस्सा है। यह है भाई आपके लिए कौन सा, सोनगंगा अपवाह प्रणाली का हिस्सा। आपके लिए जो दंडकारण्य का पठार है कौन से अपवाह प्रणाली का हिस्सा है, आपके लिए दिख रहा है क्या, गोदावरी अपवाह प्रणाली का हिस्सा। अगर आपको पूछेगा <coughs> क्या बिलासपुर हो गया, दुर्ग हो गया, आपके लिए रायपुर, ये दो तीनों संभाग हैं, या इसी को बोल सकते हैं क्या महानदी बेसिन, या आपको बोल सकता है क्या छत्तीसगढ़ का मैदान मुख्य रूप से किस अपवाह प्रणाली का हिस्सा है। तो मुख्य रूप से किसका हिस्सा है भाई आपके लिए, महानदी अपवाह प्रणाली का। क्लियर जी। तो आपको प्रश्न ऐसे बन सकता है, अभी तक नहीं बने हैं लेकिन इन फ्यूचर ये भविष्य में आपको नहीं पूछेगा ऐसा नहीं है। क्लियर जी। तो आपको चीजों को धीरे धीरे पढ़ते बढ़ना है। क्लियर। आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न के लिए चलते हैं। <coughs> बोल रहा है छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा किस नदी को माना जाता है। आपको ये प्रश्न बहुत बार पूछता है भाई, एकदम इंपॉर्टेंट है। और छत्तीसगढ़ में तीन नदियों को जीवन रेखा या लाइफलाइन की संज्ञा दी गई है। क्लियर जी। आपको याद रखना है सबसे पहले महानदी, महानदी को बोला जाता है छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा, इसी को बोला जाता है क्या, छत्तीसगढ़ की गंगा। दूसरा ये प्रश्न भी पूछा जाता है। तीसरा याद रखना भाई, सबसे बड़ा अपवाह प्रणाली तो है ही है, अभी थोड़ा देर पहले पढ़े सबसे बड़ा अपवाह प्रणाली। क्लियर। तो आपको याद रखना है भाई क्या, छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा बोलते हैं, छत्तीसगढ़ की गंगा बोलते हैं, सबसे बड़ा अपवाह प्रणाली है। तीनों प्रश्न पूछा हुआ है कहाँ से इसका उद्गम होता है, तो क्या बताया था आपको मैं, सुकतीमती पर्वत। कहाँ से जी, सिहावा नगरी। तो आपको याद रखना सिहावा नगरी कहाँ से, धमतरी। <coughs> क्लियर। अब आपको ये बताना है कि आपके लिए जो सिहावा नगरी है इसमें कौन से ऋषि का आश्रम है।
आप मेरे को बताइएगा, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे। क्लियर जी? तो आपको ऐसे धीरे धीरे प्रश्नों को तैयार करते करते चलना है। ऐसे जब मैं आपके लिए क्या बताया था, रामायण काल बताया था, उसमें बताया था कौन से ऋषि का आश्रम है, तो पढ़ा चुका हूं इसलिए पूछ रहा हूं। क्लियर? आगे बढ़े क्या, हमको चलना है भाई शिवनाथ नदी। ये शिवनाथ नदी से आपको दो तीन प्रश्न बनेंगे। क्लियर जी? आपको याद रखना है, अगर इसी के ऊपर एक और चर्चा कर ले कि छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा इसको क्यों बोलते हैं। देखिए <clears throat> ये आप देख रहे हो, ये जो सेक्शन है पूरा, मतलब बिलासपुर संभाग आपके लिए, दुर्ग संभाग और आपके लिए याद रखना है क्या, रायपुर संभाग। इसमें जो जीवन का स्थायित्व है या आर्थिक दृष्टिकोण से देखोगे, मॉनेटरी वैल्यू के रूप में देखोगे, तो आपके लिए क्या होता है, जो महानदी अपवाह प्रणाली है जिसमें सबसे बड़ा आपको डैम मिलेगा कौन सा, गंगरेल डैम। तो हम अगर मैं रायपुर का हूँ भाई, तो हमारे यहाँ जो खेती होता है तो खेत में अगर हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, धान की फसल करते, तो अगर धान का फसल करते हैं ना <clears throat> तो धान को पकाने के लिए, उसको पकाने के लिए लास्ट में क्या होता है, जब आपके लिए बीज लगता है उसमें, तो लास्ट में पकने के लिए उसे एकदम ज़्यादा पानी का जरूरत होता है, तो वो पानी भी आपके लिए कहाँ आता है, इसी नदियों के के कारण, या फिर सीधा सीधा बोल सकते हैं क्या, महानदी के कारण। लेकिन महानदी इकलौता नदी नहीं है भाई, महानदी की बहुत सारे सहायक नदी है। प्लस अगर आप इंडस्ट्री देखोगे, जैसे आपके लिए भिलाई स्टील प्लांट है, तो भिलाई स्टील प्लांट को वाटर सप्लाई कौन सा, कौन कौन सा डैम करता है, एक तो आपको देखे हो तांदुला डैम, कहाँ पड़ता है आपको, बालोद में। दूसरा आपको <clears throat> पड़ता है क्या, गंगरेल डैम। गंगरेल डैम आपके लिए कहाँ पे है, धमतरी जिले में। लेकिन दोनों किसका, देखो तांदुला किसकी सहायक नदी है, शिवनाथ की, और शिवनाथ किसकी सहायक नदी है, महानदी का। तो भाई अपवाह प्रणाली कौन सा हुआ आपके लिए, महानदी हुआ ना। तो आप देखोगे खेती करोगे ना तो आपको कहाँ, ये जो जांजगीर चांपा जिला है और नीचे में आपको बलौदा बाजार जिला है, यहाँ पूरे छत्तीसगढ़ में लगभग हर साल सर्वाधिक धान का उत्पादन होता है। क्यों? क्योंकि आप शिवरी नारायण जब जाओगे तो इसी महानदी पर लगातार चार ठो बड़े बड़े डैम बने। एक तो आपको शिवरी नारायण डैम मिलेगा, उसके बाद आपको कलमा मिलेगा, आपको मिरौनी मिलेगा, आपको बसंतपुर मिलेगा। जस्ट सामने जाओगे आप कहाँ पे, रायगढ़ पे, तो रायगढ़ में आपको पड़ता है क्या, साराडी। तो ये सब जितने आपके लिए क्या बने हुए हैं, डैम बने हुए हैं, परियोजनाएं जिस पे क्या हो रही है, संचालित हो रही है। तो ये आपके खेती के लिए, आपके इंडस्ट्री के लिए बहुत क्या होते हैं, हेल्पफुल होते हैं, जो आपके जीवन को अच्छा बनाते हैं। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा। क्लियर जी? आगे चले क्या, तो आपके लिए पहला प्रश्न क्लियर हो गया। <coughs> दूसरा चलते हैं शिवनाथ नदी। अगर आप देखोगे कि इसकी लंबाई कितना है भाई, ये टोटल है 858 किलोमीटर। लेकिन भाई ये टोटल छत्तीसगढ़ में नहीं है, छत्तीसगढ़ में ही ये दो दो सौ छियासी किलोमीटर, 286 किलोमीटर। बात करते हैं शिवनाथ का। ये जो शिवनाथ नदी है छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। ये प्रश्न आपको 10 बार पूछा है, सबसे बड़ी नदी। ये टोटल है भाई 290 किलोमीटर, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न आपको इसी में ये पूछेगा कि महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। अब आपको एक चीज पूछ रहा हूं कि ये जो महानदी है और आपके लिए कौन सा है? शिवनाथ, और एक नदी आता है आपके लिए कौन सा? जोंक। ये तीनों का जो त्रिवेणी संगम है, तीनों का जो त्रिवेणी संगम है वो किस जगह पर है? मेरे को आप स्थान को कमेंट करके बताइए। पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी? <coughs> आगे चलते हैं किसके लिए? इंद्रावती। ये जो इंद्रावती नदी है, ये इंद्रावती को सबसे पहले याद रखना, 200 कितना है ये? 246, तो 264 किलोमीटर है आपके लिए कौन सा? इंद्रावती नदी। इसको बोला जाता है भाई बस्तर की जीवन रेखा, मतलब बस्तर में ये अपना वैल्यू रखता है और इसी के ऊपर बनता है भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात। नाम आपको पता है तो आप मेरे कमेंट करके बताइए, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे, तो याद रखना है आपको क्या, 264 किलोमीटर बस्तर की जीवन रेखा, एक नदी है कौन सा? इंद्रावती। इस इंद्रावती नदी पे आपको दो चीज बताना है, <clears throat> दो फेमस जलप्रपात हैं तो दोनों जलप्रपात का नाम बताना है और दूसरा आपको बताना है कि ये कौन से जिले में है। क्लियर जी? मैं थोड़े देर बाद आपको जलप्रपात भी डिस्कस करने वाला हूं और परियोजना आपको बताऊंगा कब, अगले वाले वीडियो में, जब आपके लिए एक नया वीडियो आएगा उसमें रहेगा पूरा आपके लिए डैम, पूरा परियोजना। लेकिन भाई आपको अगर जलप्रपात पूछेगा तो वो जिला पूछता है, अगर वो आपको डैम या परियोजना पूछेगा तो भी जिला पूछेगा। तो आपको पहले तो क्या बताना है, दो जलप्रपात का नाम बताना है, किस जिले में है ये बताना है, उसके बाद बताना है इसमें कौन सा परियोजना का संचालन हो रहा है और परियोजना भी कहाँ है, किस जिले में। आपको कमेंट करके बताना है। मैं तो अगला वीडियो बनाऊंगा ही, उस वीडियो में आपको ये सब चीजें मिल जाएगी। क्लियर जी? तो लेकिन आपको अगर पता है, आप थोड़े जिज्ञासु हो तो आप मेरे कमेंट करके बताइए। क्लियर? <clears throat> आगे बढ़े क्या? आपको याद रखना रिहंद, <clears throat> छत्तीसगढ़ में केवल तीन नदियों को जीवन रेखा नदी का क्या मिला है जी, दर्जा प्राप्त है, संज्ञा प्राप्त है। उसमें तीसरा नदी है हमारे लिए कौन सा, रिहंद नदी। इस रिहंद नदी को बोला जाता है क्या, सरगुजा की जीवन रेखा, तो आपको याद रखना सरगुजा की जीवन रेखा। क्लियर। आपको देखिए प्रश्न कैसे कैसे बन रहा है, एक प्रश्न आपके लिए, दूसरा प्रश्न आपके लिए, तीसरा प्रश्न, चौथा प्रश्न, पांचवा प्रश्न। अब देखिए आपको पूछता है छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे बड़ी नदी, सबसे बड़ी नदी कौन सी है आपके लिए? शिवनाथ। आप दूसरा देखना है भाई, दूसरी सबसे बड़ी नदी पूछेगा तो वो है आपके लिए कौन सा? महानदी, क्योंकि ये छत्तीसगढ़ में बहता है कितने आपके लिए? 286 किलोमीटर, और ये है आपके लिए कितना? 290 किलोमीटर। अब कई लोग को इसमें भारी दिक्कत आता है, भारी समस्या आता है, बहुत संशय होता है, बहुत डाउट होता है, बता रहा हूँ। आप क्या पढ़ के जाते हो <clears throat> अगर ऊपर ऊपर से पढ़ते हो तो कि सर महानदी जो है 858 किलोमीटर है, तो ये छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी होनी चाहिए ना भाई। छत्तीसगढ़ में वो टोटल 286 किलोमीटर फ्लो कर रहा है या प्रवाहित हो रहा है, तो इतना अगर बहता है, अगर ये देखोगे छत्तीसगढ़ के अंदर ही 290 किलोमीटर फ्लो करता है भाई, बहता है, इसीलिए ये आपके लिए जो शिवनाथ नदी है छत्तीसगढ़ में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। क्लियर जी? तो आपको इन चीजों को ध्यान रखते रखते चलना है। क्लियर? तो आपके लिए जो प्रश्न है इसका आपको उत्तर तो मैं दे दिया था, कौन सा? महानदी। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला चलते हैं हम लोग। <clears throat> अच्छा, रिहंद नदी में आप मेरे को एक चीज बताओ, इसका उद्गम कहाँ से हुआ? कई बार पूछा है आपको, मैं आगे डील करूंगा, लेकिन मैं अभी आपसे पूछ रहा हूँ, इसका उद्गम स्थान कौन सा है, किस पहाड़ी की चोटी से उसका उद्गम होता है, नाम बताएं मेरे, कौन सा? रिहंद नदी। क्लियर? आगे बढ़े क्या? <coughs> अगला चलना है, केशकाल घाटी निम्न में से किसका जल विभाजक है? आपको अच्छा, ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, बहुत ध्यान से इसको बनाया हूं, तो आप मेरे के इसको कमेंट करके बताए भाई, आपको बहुत मजा आएगा इसमें। अगर 100 लोग जवाब देंगे उसमें 70 से 80 लोग गलत जवाब देंगे। <laughs> मैं जानना चाहता हूं कि इसमें कौन सा आपके लिए क्या आएगा, जवाब आएगा। देखिए सबसे पहले क्या लिखा है, महानदी एवं इंद्रावती अपवाह प्रणाली। आपको देखे हो तो इंद्रावती अपवाह प्रणाली था क्या? नहीं। महानदी नर्मदा अपवाह प्रणाली, अच्छा ये है। उसके बाद लिखा है महानदी एवं गोदावरी अपवाह प्रणाली, उपरोक्त में कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं, ये आपके लिए एक्स्ट्रा हो गया, कोई नहीं की बात कर रहा है, उपरोक्त में कोई नहीं। क्लियर जी? अब देखो क्या बोल रहा है, जल विभाजक। तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि ये केशकाल घाटी कहाँ पड़ता है, कहाँ पड़ता है भाई केशकाल घाटी, आप बताएं। ये पड़ता है आपको कहाँ पे, कोंडागांव में, <clears throat> ठीक है, कोंडागांव में पड़ता है। इसी में आपको क्या आता है, बारह मोड़ आता है। इसी बारह मोड़ को क्या बोला जाता है, बस्तर का प्रवेश द्वार। अरे यस और नो, इसी केस का सॉरी प्रवेश द्वार। आपको इसी कोंडा गांव में जब केशकाल घाटी जाओगे तो एक मंदिर मिलता है, उस मंदिर का नाम क्या है भाई? ये देखो ये लिखा है क्या, केस। जैसे केस में क्या लगाते हैं, बाल है, हेयर है, इसमें क्या लगाते हैं, तेल। जैसे हम लोग तेली हैं भाई, बाल में क्या लगाते हैं, तेल। तो आपको याद रखना है तेलिन दाई मंदिर। ये प्रश्न आपको कई बार पूछा है कि तेलिन दाई मंदिर छत्तीसगढ़ के किस जगह पर स्थित है। जिला आपको कम पूछता है क्योंकि सबको पता है वो कोंडा गांव, ठीक है जी। आपको याद रखना है कौन सा, केशकाल घाटी। तो केस आपको याद रखना है तेल, क्लियर जी। तो तेलिन दाई मंदिर है आपके लिए कहाँ पे, कोंडा गांव में, क्लियर। आगे बढ़ेगा <coughs> तो आंसर आएगा इसका क्या, महानदी एवं गोदावरी अपवाह प्रणाली। इसको आप क्या करें, मैप से समझने की कोशिश करें, मैप में कैसे बनेगा। देखिए मैं केवल आपके लिए बना रहा हूं बस्तर, ठीक। देखिए भाई ये ये आपके लिए क्या बना, बस्तर। आपके लिए एक नदी में पहले से बता दिया था, ये नदी है आपके लिए कौन सा, गोदावरी। पहले वाले प्रश्न में इसको डील करा था। उसके बाद इसी में आपको एक नदी और बताया था, वो नदी था आपके लिए कौन सा, इंद्रावती। तो इंद्रावती ऐसे आता है भाई और यहाँ ऐसे आके क्या कर जाएगा, ये मिल जाएगा, क्लियर जी। तो आप देखोगे केशकाल घाटी, ये प्लेस जो है इसको बोला जाता है केशकाल घाटी, ये है केशकाल घाटी। और मैं जब आपके लिए क्या बनाया था, महानदी, महानदी ये बनाया था। तो अगर आपके लिए मैं महानदी जब बनाया था तो महानदी में आप एक चीज देखोगे, महानदी क्या हुआ, यहाँ धमतरी से निकला और वो क्या कहाँ पहुंचा, कांकेर, कांकेर के बाद फिर रिटर्न मार दिया। क्यों? महानदी का मन नहीं था क्या, एती मोला जाना नहीं है, मोला अच्छा नहीं लागे चाहिए डायरेक्शन में मैं जाबे नहीं करा, ऐसे सोचा है क्या महानदी? ऐसा कुछ नहीं सोचा था भाई। कारण क्या है इसका समझिए। आप पढ़ रहे हो क्या अभी <clears throat> ये ये जो जगह है ये आपके लिए ऊपर जगह है भाई, आप समझिए इसको ऐसे इमेजिन करिए, इस साइड ऐसे आपको स्लोप मिलेगा, इस साइड से नदी आया टकराया, इससे वापस चल दिया, इस साइड का नदी ऐसे टकराया वापस चल दिया, क्योंकि ये जगह ऐसे ऊपर है तो नदी उस पार से इस पार नहीं आ रहा है। मतलब क्या है, केशकाल घाटी आपके लिए बहुत ऊंचा जगह है। बस्तर आप बहुत जन घूमने के लिए गए होंगे, देखियो केशकाल घाटी ऐसे ऊपर चढ़ते हैं पूरा, जैसे आप अमरकंटक गए होगे, बिलासपुर साइड के होगे तो, तो ऐसे इसको गोल गोल घूम के चढ़ना पड़ता है। वैसे ही आप क्या करोगे, केशकाल घाटी ये आप भी आपके लिए ऐसे ऐसे गोल गोल घूम के कहाँ चढ़ोगे, ऊपर। तो ये आपके लिए नदी इधर से आता है, टकराया वापस चल दिया, और इधर की जितनी नदी आएगी ऐसे नीचे गिरेगी। तो ये है आपके लिए कौन सा जगह, केशकाल घाटी, ये है आपके लिए महानदी।
और आप जितना देखोगे कहाँ पे, रायपुर संभाग पे, दुर्ग संभाग पे और बिलासपुर संभाग पे, जितनी जो नदियां हैं लगभग सब सहायक नदी है किसकी, महानदी की। तो महानदी उधर अलग और नीचे <clears throat> आपको मैं क्या बताया था, इंद्रावती। ये जो आपके लिए इंद्रावती है नदी, इसीलिए आपको पहला ऑप्शन दिया था महानदी और इंद्रावती। भैया इंद्रावती खुद सहायक नदी है किसका, गोदावरी का, इसीलिए आंसर लेना है आपके लिए सी, महानदी और गोदावरी अपवाह प्रणाली को अलग करता है कौन सा, केशकाल घाटी। आपको लिखा है क्या, महानदी और नर्मदा अपवाह प्रणाली। अगर आप देखे थे कौन सा, ये देखिए <coughs> ये है आपके लिए कौन सा, नर्मदा अपवाह प्रणाली, ये है आपके लिए कौन सा, महानदी अपवाह प्रणाली। ये दोनों अपवाह प्रणाली है भाई। ये जगह का नाम क्या बताया था मैं आपको, मैकल पर्वत। तो आपको एक नया प्रश्न और बनता है यहाँ से कि मैकल ही पर्वत वो है जो नर्मदा अपवाह प्रणाली को और महानदी अपवाह प्रणाली को क्या करता है, विभाजित करता है, पृथक करता है, सेपरेट करता है। ये प्रश्न भी आपको पूछता है, तो आपको ये प्रश्न को भी तैयार करना है। <clears throat> ठीक है जी, महानदी और आपके लिए नर्मदा अपवाह प्रणाली कौन अलग करता है, मैकल पर्वत। ठीक है जी, ये मैकल पर्वत और ये मैकल पर्वत किसका हिस्सा है, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला का। क्लियर जी, ये प्रश्न अभी पूछा हुआ है, तो आप चीजों को रिलेट कर करके पढ़ो तब आपको मजा आएगा। क्लियर जी, और ये जो मैकल पर्वत है यही क्या करता है, एमपी को, मध्य प्रदेश को, सीजी को क्या करता है, पृथक करता है, अलग करता है, सेपरेट करता है। तो आपको याद रखना है क्या, मैकल पर्वत। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला चलना है हमको। <coughs> राज्य की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? यहां से आपको चार पांच प्रश्न फिर से बनने वाले हैं। सबसे पहले लिखा है शंखिनी, तो यही है आंसर, राज्य की सबसे प्रदूषित नदी है। देखिए अब देख लेते हैं, शंखिनी जो नदी है इसको बोला जाता है रक्ताभ। रक्ताभ की संज्ञा है भाई। अब आप जानोगे सर इसको रक्ताभ क्या बोलता है, रक्त मतलब क्या होता है जी, ब्लड, तो इसको रक्ताभ की संज्ञा है, मतलब ये जो नदी है ब्लड जैसा दिखता है एकदम लाल लाल। कारण क्या है इसका, आपको उद्गम जानना पड़ेगा। उसके उद्गम कहाँ है इसका, नंदीराज, नंदीराज की चोटी। अब ये नंदीराज पढ़ चुके हैं क्या, कल के वीडियो में पढ़े थे क्या, पिछले वीडियो में पढ़े थे क्या? नंदीराज की चोटी ये कहाँ पे है आपके लिए, दंतेवाड़ा में। दंतेवाड़ा में है कि नहीं है भाई, देखे थे ना। तो दंतेवाड़ा में कौन से प्रकार के चट्टानों का विस्तार है, धारवाड़ क्रम के चट्टानों का विस्तार है। तो धारवाड़ क्रम <coughs> के जो चट्टान है उसमें कौन सा खनिज पाया जाता है, पिछले वीडियो में मैंने बताया था। कौन सा भाई, कमेंट करें और बताए। उसमें मिलता है आपके लिए क्या, आयरन और लौह अयस्क मिलता है, और दूसरा मिलता है आपको क्या, टिन। तो जब लौह अयस्क और टिन मिलेगा तो जो आप क्या देखे हो, लौह अयस्क का देखे हो, लौह अयस्क। ये कैसा रहता है? लाल रंग का रहता है भाई, पत्थर ही रहता है लेकिन लाल रंग का क्या रहता है? पत्थर। अब चूंकि क्या है, कच्चा लोहा से जब नदी क्या करेगी, प्रवाहित करेगी, तो उसका रंग अपने में लेगी कि नहीं, तो इसीलिए उसका जो रंग है, उसका जो कलर है वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है और कैसा दिखता है, लाल कलर का। इसीलिए क्या है, ये छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी है। आपको कमेंट करके ये बताना है कि भारत की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है। क्लियर जी, पूछता है छत्तीसगढ़, कमेंट करके आप बताएं कि भारत की सबसे प्रदूषित नदी कौन सा है, पूछता है छत्तीसगढ़ आपको। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, महानदी। महानदी <coughs> के बारे में चर्चा कर चुके थे क्या, छत्तीसगढ़ की गंगा, अरे यस नो, छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा। एक बार, दो बार, चार बार और दस बार लिखो। उसके बाद क्या याद रखना है, छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी अपवाह प्रणाली। सब क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है तो दो बार, तीन बार, दस बार लिखो। आगे चले क्या, याद रखना है खारून। ये खारून का आपको <coughs> किलोमीटर याद रखना है, ये है टोटल 208 किलोमीटर। क्लियर जी, कितना है, 208 किलोमीटर। अब ये है शिवनाथ की सबसे बड़ी सहायक नदी। ये प्रश्न आपको पूछता है कि शिवनाथ की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, खारून। ये जो खारून है ये कहाँ से निकलता है आपके लिए, पेटे चुआ की पहाड़ी। अब आपको कैसे याद होगा, जैसे मैं हूं रायपुर का और मेरे विकट भूख लगा, तो जब भूख लगेगा तब तो खाऊंगा क्या, तो पेट में चूहा, तो आपको याद रखना पेट में चूहा दौड़ेगा। और आप पेट में चूहा कब दौड़ता है, जब विकट खेलते हो। खेल मतलब क्या है, बैटिंग बॉलिंग कर रहे हो, तो बॉल से याद रखना आपको कहाँ पड़ता है ये, बालोद में। तो आपको याद रखना है भाई बालोद और बालोद में। देखो रायपुर वाले देखे होगे थोड़े ठाट में जीते हैं, आदमी लोग जानते हो टेचराहा होते हैं। टेचराहा मतलब समझते हो क्या होता है टेचराहा? हाँ, रायपुर के लोग अधिकतर लोग क्या टेचराहा रहते हैं। क्लियर जी, तब तो याद रखना है थोड़ा गुरूर में जीते हैं, तो आपको याद रखना गुरूर तहसील, पेटेचुआ की पहाड़ी, बालोद जिला, वहां से एक नदी का उद्गम होता है जिसे हम क्या बोलते हैं <clears throat> खारून। आपको याद रखना 208 किलोमीटर शिवनाथ की सबसे बड़ी सहायक नदी। क्लियर जी, आपको खारून में और पूछता है कि इस खारून नदी के किनारे कौन से महादेव बैठते हैं, दो महादेव बैठते हैं। एक है आपके लिए कौन सा, हटकेश्वर महादेव, <coughs> हटकेश्वर महादेव ये कहाँ विराजमान है भाई? रायपुर में। क्लियर जी? तो आपको ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है, आप मेरे कमेंट करके बताएंगे। अभी मेला हुआ था डेढ़ दो महीना पहले, तो आपके लिए हटकेश्वर महादेव में कौन से मेला का आयोजन होता है, कब होता है? ठीक है जी, तो आपको मेला कौन से मंथ मनाया जाता है या कौन सा मेला मनाया जाता है हटकेश्वर महादेव में? पूरे छत्तीसगढ़ में एकमात्र आपके लिए जो मेला लगता है हटकेश्वर महादेव में, तो आपको मंथ बताना है या फिर उस मेला का नाम बताना है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? <coughs> चलना है शिवनाथ के लिए। तो शिवनाथ के ऊपर चर्चा कर चुके थे क्या? 290 किलोमीटर, छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी नदी, लंबी नदी। उसके बाद याद रखना है क्या? महानदी की सबसे बड़ी सहायक नदी। क्लियर जी? चर्चा कर चुके थे क्या? आगे चले, ये तो आपको डील कर चुके हैं, आगे चलते हैं। अगला है आपके लिए क्या? गोदावरी बेसिन की सबसे प्रमुख नदी कौन सी है? फिर से आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा किसका? बस्तर का। ये आपके लिए बस्तर भाई। क्लियर? ये जब आप बस्तर बनाओगे तो बस्तर में अभी थोड़ी देर पहले और बनाए थे, चाहता तो उसी चीज को दिखा देता। क्लियर? ये आपके लिए एक नदी आ रही है, कौन सी? इस नदी का नाम है क्या? गोदावरी। ये जो गोदावरी नदी है इसमें <clears throat> इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है कौन सी? इंद्रावती। तो आपको याद रखना इंद्रावती सबसे पहले कहाँ आएगा? बस्तर। बस्तर के बाद ये कहाँ आएगा? दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा के बाद कहाँ आएगा? बीजापुर। <coughs> बीजापुर में यहाँ के क्या हो जाएगा? मिल जाएगा। आपको ये जगह याद रखना है, जगह का नाम है क्या? भद्रकाली। ये आपको पेपर में पूछता है कि ये जो नदी है गोदावरी और आपके लिए कौन सा? इंद्रावती, ये दोनों का संगम किस स्थान पे होता है? तो ये संगम स्थल आपको बार बार पूछा जाता है, कहाँ पे? भद्रकाली। भद्रकाली कहाँ है आपके लिए? बीजापुर जिला में। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? दूसरा याद रखना, तो आपके लिए आंसर हो जाएगा कौन सा? इंद्रावती। याद रखना सबरी नदी। सबरी नदी आपके लिए फिर बाजू से आएगा उड़ीसा से, कहाँ इंटर करेगा आपके लिए? बस्तर। बस्तर के बाद ये नीचे आएगा कहाँ पे? <coughs> सुकमा, और सुकमा के बाद चले जाएगा कहाँ ये? आंध्र प्रदेश। इसका भी आपके लिए संगम स्थल बार बार पूछा जाता है, ये जगह कौन सा है? ये जगह बोलते हैं कुनवरम। तो आपको याद रखना है कुनवरम। कुनवरम एक ऐसा जगह है जहां पे ये कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में, जहां पर सबरी नदी या इसी को बोला जाता है क्या? कोलाब। तो सबरी या कोलाब का जो संगम है किसमें? गोदावरी नदी में। कहाँ होता है? कुनवरम में होता है। कुनवरम कहाँ है आपके लिए? आंध्र प्रदेश में। क्लियर जी? लेकिन आप देख रहे हो लेंथ के हिसाब से इंद्रावती बड़ा हुआ, तो आपको याद रखना है इंद्रावती नदी, इसी क्या बोलते हैं हम लोग, बस्तर की जीवन रेखा। तो ये सबसे बड़ी प्रमुख नदी है या सहायक नदी है किसका, गोदावरी का। क्लियर जी। तो आपको याद रखना इंद्रावती 264 किलोमीटर, बस्तर की जीवन रेखा। क्लियर जी। <coughs> एक चीजों कितने बार बता दूंगा कि आप पढ़ते पढ़ते आपको याद हो जाएगा। क्लियर। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना है सबरी, सबरी देख डाले क्या, दोनों का अगर आपको उद्गम स्थल याद रखना है तो रख ले, कई बार पेपर में सही जोड़ी में पूछ देता है। क्लियर जी। इंद्रावती आपको याद रखना है, इंद्रावती नाम की एक जन लड़की थी, उसको समोसा नहीं खाती थी, वो खाती थी क्या, मूंग बड़ा। तो आपको याद रखना मुंगेर पर्वत और मूंग, मूंग को ज्यादा क्या कर दो, भून दो, पूरा जर के क्या हो जाएगा, करिया। तो आपको याद रखना है क्या, काली हांडी, आपको याद रखना उड़ीसा। तो आपको किसी रूप में पूछ सकता है, अगर पर्वत पूछेगा तो बताएंगे मुंगेर पर्वत, आपको जगह पूछेगा तो बताएंगे आप क्या, काली हांडी, और आपको अगर राज्य पूछेगा तो बता देंगे क्या, उड़ीसा। तो मुंगेर पर्वत काली हांडी उड़ीसा से एक नदी का उद्गम होता है, नाम क्या है, इंद्रावती। टोटल है 264 किलोमीटर। इंटर करता है कहाँ, बस्तर। बस्तर के बाद वो कहाँ आता है, दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा के बाद कहाँ आता है, बीजापुर। उसके बाद एक जगह है आपके लिए कौन सा, भद्रकाली, जहाँ पे वो गोदावरी के साथ अपना क्या बना लेती है, संगम। क्लियर जी। उसी के बाद याद रखना ये जो गोदावरी है यहाँ से आगे बढ़ती है तो अगला जो नदी है सबरी, या इसी क्या बोलते हैं हम लोग, कोलाब, ये अपना संगम बनाता है कहाँ, कुनवरम में। और ये कुनवरम कहाँ है आपके लिए, आंध्र प्रदेश में। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, तो आपके लिए आंसर था ये। <coughs> याद रखना है बाघ नदी, ये बाघ नदी कहाँ से आता है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये आता है ऊपर से कहाँ, राजनांदगांव से। तो आपको याद रखना है कहाँ से आता है, राजनांदगांव से। पेपर में नहीं पूछता, जो पेपर में पूछता है वो बता रहा हूँ आपके लिए। अगर छत्तीसगढ़ का के किस साइड आपके लिए महाराष्ट्र पड़ता है, महाराष्ट्र इधर पड़ता है, तो आपको पूछता है वह कौन सा नदी है जो महाराष्ट्र को एवं छत्तीसगढ़ की क्या बनाती है, सीमा का निर्धारण करती है, या सीमा का क्या करती है निर्धारण, या दोनों को पृथक करती है करके। तो आपको पृथक पूछे, सेपरेट पूछे, या सीमा का निर्धारण करे, बाउंड्री को फिक्स करे। एक नदी है कौन सा, बागी, ऊपर राजनांदगांव से आता है और ऐसे बाजू में तो इस साइड आपके लिए क्या पड़ता है महाराष्ट्र, इस साइड आपके लिए क्या पड़ेगा छत्तीसगढ़। उसके बाद याद रखना है नारंगी, ये नारंगी नदी आपके लिए कहाँ से आता है भाई, देखिए <coughs> ये नारंगी आपको याद रखना है, ये कोंडा गांव, ये कोंडा गांव से ऐसे ऊपर से नीचे गिरेगा कहाँ पे, तो ये जो नारंगी नदी है ये निकलता है कहाँ से, माकड़ी से।
तो आपको नारंगी नदी में ये पूछता है कि नारंगी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है, कौन सा शहर बसा है भाई? खुद कोंडा गांव बसा है। तो आपको याद रखना नारंगी नदी के किनारे एक शहर स्थित है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कोंडा गांव। कोंडा गांव सॉरी, नारंगी नदी किसकी सहायक नदी है? इंद्रावती की। इंद्रावती किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की। क्लियर। आपको पेपर इतना डीप पढ़ सको पढ़ो, अच्छा है, क्योंकि आपको cgpsc भी देना पड़ेगा, बाद में व्यापम भी देना पड़ेगा। आपको इतना पढ़ने के बाद बाहर से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतना मेरा गारंटी। आगे बढ़े क्या? <coughs> अगला, अगला याद रखना है भाई क्या, भारत का नियाग्रा किस जलप्रपात को बोलते हैं? यहां से चारों से कम से कम दस प्रश्न बनेंगे और दसों प्रश्न आपको पेपर में आते हैं भाई। क्लियर। सबसे पहले पूछ रहा है क्या भारत का नियाग्रा, इसको किसको बोलते हैं? चित्रकूट को बोलते हैं। तो चित्रकूट कहाँ पे है? बस्तर पे है। कौन से नदी पर है? तो आपको याद रखना कौन सा, इंद्रावती नदी पर है। ठीक है जी, अब समझिए इसको, भारत का नियाग्रा, भारत का नियाग्रा या इसी बोल सकते हैं क्या, भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात, भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है भाई। अब देखिए थोड़ा कहानी सुनना है सुन लीजिए। माना ये जाता है <clears throat> कि ये टोटल 20 मिनट में ना जितने पानी का डिस्चार्ज करता है या विसर्जन करता है, मतलब जलप्रपात उसका जब गिरेगा, और अच्छा ये अगर बोल रहा है क्या कि भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है, तो अगर ये आप वर्षा ऋतु में देखोगे तो लगभग 150 मीटर है भाई ये चौड़ा, समझ रहे हो कितना चौड़ा होगा? 150 मीटर मतलब बहुत बड़ा आपके लिए स्पेस होता है, तो 150 मीटर चौड़ा है। चूंकि विश्व का जो सबसे चौड़ा जलप्रपात है वो कौन सा है? नियाग्रा वाटरफॉल को बोला जाता है। तो उसी के तर्ज पे भारत का सबसे जो चौड़ा जलप्रपात है वो किसको बोला जाता है? चित्रकूट को। ये चित्रकूट कहाँ है? बस्तर में। ये प्रश्न आपको पूछा है, कौन सी नदी पर बनता है ये भी पूछता है। तो ये कौन सा नदी है आपके लिए? इंद्रावती। <clears throat> देखिए पिछला प्रश्न ये आपके लिए यहीं बनता है, ये भाई आपको यहाँ बनेगा, ये आपके लिए चित्रकूट, तो आपको याद रखना है चित्रकूट। क्लियर। तो चित्रकूट आपके लिए यही जो इंद्रावती नदी है इसी पे बनता है, कहाँ पे? बस्तर जिले पर। क्लियर। आगे बढ़े क्या? <clears throat> अगला पूछ रहा है तीरथगढ़। अब आपको ये तीरथगढ़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये तीरथगढ़ आपके लिए किस नदी पर बनता है, ये नदी पूछता है, मुनगा और बहार। तो आपको याद रखना दो ठो गांव का नाम है भाई, एक गांव का नाम है मुनगा, दूसरा नदी का नाम है बहार। ये जो उसी दोनों गांव पे जो नदी बहता है, तो पहले नदी का नाम बोल दिया गया है मुनगा, दूसरे नदी का नाम क्या बोल दिया गया है? बहार। तो मुनगा बहार नदी पर ये तीरथगढ़ जलप्रपात बनता है भाई। चूंकि इतना मनोरम है और कहाँ आपके लिए बहता है, प्रवाहित होता है कांगेर घाटी नेशनल पार्क में। तो आपको याद रखना कांगेर घाटी का जादूगर बोलते हैं। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है आपको कि कांगेर घाटी का जादूगर किसको बोलते हैं, याद रखना आपको तीरथगढ़ जलप्रपात। ये है भाई छत्तीसगढ़ की, अच्छा छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ऊंचा जलप्रपात। तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात है आपके लिए कौन सा, तीरथगढ़। उसके बाद याद रखना अकुरी नाला। देखिए चित्रकूट को बोला जा रहा है <clears throat> भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात या भारत का नियाग्रा। उसके बाद देखिए तीरथगढ़, तीरथगढ़ को बोला जा रहा है छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा। ये आपके लिए किसमें है भाई, हाइट में। अगर ये जीरो है तो कितना जाएगा करके, तो लगभग इसको माना जाता है 300 फीट है करके। क्लियर जी, आप देख रहे हो चित्रकूट, इसकी चौड़ाई देख रहे हैं ऐसे यहां से यहां तक, तो ये कितना है लगभग 150 मीटर। देख रहे हैं अकुरी नाला, अकुरी नाला को छत्तीसगढ़ का क्या बोला जाता है, आप मेरे कमेंट करके बताएं। और ये जो अकुरी नाला है वो किस जिले पे है, थोड़ा आप भी तो सर्च करो भाई, थोड़ा आपका दिमाग चलते रहेगा तब आपको चीजें याद रहेगी। क्लियर, आगे बढ़े क्या, चलते हैं मकरभंजा। ये जो मकरभंजा जलप्रपात है तो माँ से याद रखना क्या, मकरभंजा, और माँ से याद रखना एक नदी कौन सा, महान नदी। एक नदी है महान नदी, ये जो महान नदी है ये आपको पड़ता है कहाँ पे, जशपुर जिले पे। आप बोलोगे सर आप इसको क्यों बता रहे हो, क्योंकि अगर रिसेंट अगर आप डेटा देखोगे तो लास्ट जो डेटा आपके लिए पब्लिश हुआ था छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग के द्वारा, मतलब गवर्नमेंट साइड से पब्लिश हुआ था, छत्तीसगढ़ सरकार पब्लिश किया था, तो उसके हिसाब से ये 300 फीट पे आपके लिए एक जलप्रपात है कौन सा, तीरथगढ़ जलप्रपात। इसको घोषित किया गया था छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात। लेकिन अभी आप देखो कि अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो ये मकरभंजा है भाई, जशपुर में है, 400 लगभग 50 फीट के आसपास। तो अगर <clears throat> ऑप्शन में अब तक आंसर ले रहा है वो कौन सा, तीरथगढ़। अगर आपके पास तीरथगढ़ भी रहेगा, आपके पास मकरभंजा भी होगा, तो आपको आंसर लेना पड़ेगा मकरभंजा, क्योंकि अब चीज़ें थोड़ी स्टेटिक नहीं है, आपको धीरे धीरे चीज़ों को अपडेट करना है, इसलिए ऑप्शन में मैं डाल दिया हूँ क्या, मकरभंजा। मकरभंजा किस जिले में है पूछेगा तो आपको बताना है जशपुर, कौन से नदी पे है पूछेगा तो बताना है आपको क्या, महानदी। चूंकि आपके लिए तीरथगढ़ को पूछ चुका है कौन से नदी में है, तो मुनगा बहार नदी पे है। <clears throat> अच्छा, जिला नहीं बताया भाई, ये भी है आपके लिए कहाँ, बस्तर जिला में। तो पेपर तो आपको पूछता ही है ना, जब इसका जिला पूछ चुका है, इसका नदी पूछ चुका है, तो इसका भी नदी पूछ सकता है और इसका भी जिला पूछ सकता है, आपको फिट नहीं पूछेगा। क्यों?
ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो जाता है और सरकार के ऊपर इतना टिप्पणी होता है कि वो कैसे कैसे प्रश्न दे रहा है करके, तो इस प्रकार के आपत्तिजनक प्रश्न नहीं पूछे जाएगा। क्लियर जी? तो आप एकदम बेफिक्र होके एकदम धीरे धीरे तैयारी करें। आगे बढ़े क्या? आगे चलते हैं। अगला <coughs> अगला याद रखना है भाई, मांड नदी संबंधित जल सॉरी मांड नदी से संबंधित जलप्रपात निम्न में से कौन सी है? अब देखिए ऑप्शन, पहले लिखा है रिहंद। भाई रिहंद आपके लिए एक नदी है, सबसे पहले तो ये बता दो, क्लियर। उसके बाद क्या लिखा है? सरभंजा, सात धारा, रानी दरहा। मांड नदी, ये मांड नदी का उद्गम कहाँ से होता है आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है। इसका उद्गम कहाँ से होता है भाई बताए कोई? मांड निकलता है आपके लिए मैन पार्ट। अब ये मैन पार्ट कहाँ पड़ता है आपके लिए? सरगुजा में। और इस मैन पार्ट को क्या बोला जाता है भाई? छत्तीसगढ़ का क्या बोलते हैं भाई? शिमला बोलते हैं क्या? तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ का शिमला बोलते हैं किसको? मैन पार्ट को। इसकी ऊंचाई कितनी है? ग्यारह सौ बावन मीटर। क्लियर जी, आपके लिए <coughs> उद्गम क्लियर हो गया। अब मैं इसको कैसे याद किया हूँ ये इंपॉर्टेंट है कि सर हमको कैसे याद रहेगा करके, तो आपको याद रखना माँ से मांड और माँ से उसके बाद, तो इसको मैं कैसे याद रख लिया हूँ? मामा भांचा। तो हमारे जो मामा लोग होते हैं हमको क्या करते हैं, सर में बिठा लेते हैं, तो हमको याद रखना है सरगुजा। ये प्रश्न पूछता है भाई, इसलिए आपको याद रखना है कि ये जो मांड नदी है उसी में एक जलप्रपात बनता है, कौन सा? सरभंजा जलप्रपात। तो आपको मामा भांचा करके याद रखना है। और मामा आपको कहाँ सर में बिठा के रखता है, मामा मारते नहीं है, कूटते नहीं है। दुनिया में एक ही आदमी है। आप अगर कुपोषण के शिकार हो गए हो, विकट आपको लग रहा है कि सर आप थोड़ा सा मेरे को मोटाना चाहिए, चुपचाप बोरिया बिस्तर धरो और अपने नानी घर जाओ। <coughs> क्यों, क्या होता है नानी घर जाने के बाद? भाई नानी घर जैसे जाओ, आप तीन बार खाए रहोगे, नानी पांच बार खिलाती है। और सबसे बड़ा बात तो ये है, आपका सैलरी बल्कि सत्तर हजार हो, अस्सी हजार हो, एक लाख रुपया कमा रहे हो, लेकिन जब नानी घर से आओगे तो नानी बाद में जाते जाते आपको सौ रुपया पचास रुपया पकड़ा देती। मैं बचपन में जब भी कभी कहाँ जाता था अपने नानी घर, जब भी अपने बुआ के घर जा रहा हूँ, मेरे को हमेशा एक्सपेक्टेशन रहता था पैसा का कि अबक तबक जाएंगे और चुपचाप ये ले भाई पैसा कर। और मैं भी ताबड़तोड़ आदमी था, ऐसे एक बार बोल देता था नहीं नहीं पैसा नहीं लागा नहीं लागा करके, लेकिन एक ही बार बोलता था, अगर दो तीन बार बोलोगे सही में नहीं देते थे भाई। इसलिए मैं कोशिश करता था एक बार बोल दो, अपना फॉर्मेलिटी हो गया भाई, चुपचाप पैसा दे रहे। घर आते हुए लक्ष्मी की लात नहीं मारना चाहिए, पापा मेरे को सिखा के रखे थे, इसीलिए मैं चुपचाप पैसा धर लेता था। बाकी भाई देखो आगे करके, ठीक है, जीवन में पैसा है तब तो जीवन है क्या, आगे बढ़े क्या। तो आपको याद रखना है क्या, सरभंजा जलप्रपात, मामा भांचा, आपको याद रखना है क्या, सरगुजा, याद रखना है सात धारा। ये सात धारा को भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, पिछले प्रश्न में अपन देखे थे। ये देखिए <coughs> आप देखे हो एक नदी जिसको क्या बोल रहे हैं हम लोग, इंद्रावती नदी। इसी इंद्रावती नदी पे भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात बन रहा है। वही नदी जब आगे पहुंचेगा और हम कहाँ पहुंचेंगे, दंतेवाड़ा, तब बनाएगा ये क्या, सात धारा, या इसी को बोलते हैं क्या, सप्तधारा। तो आपको याद रखना सात धारा या आपको याद रखना सप्तधारा आपके लिए क्या है, एक जलप्रपात है जो आपको कहाँ बनता है, दंतेवाड़ा में। आपको अगर तैयारी कर रहे होगे तो जिला क्लियर होगा भाई, तो आपको याद रखना है क्या, दंतेवाड़ा जिला में सात धारा या सप्तधारा एक जलप्रपात है जो आपके लिए इंद्रावती नदी पे क्या होती है, बनती है, निर्मित होती है। जगह है आपके लिए कौन सा, दंतेवाड़ा। आगे बढ़े क्या भाई, <clears throat> ठीक है, तो ये आपके लिए कहाँ बनता है, इंद्रावती नदी पर, और आपके लिए कहाँ, दंतेवाड़ा जिला। प्रश्न सब पूछता है भाई, किस जिला में बनता है ये भी पूछता है, किस नदी पर बनता है ये भी पूछता है। उसके बाद याद रखना रानी दरहा, तो रानी दरहा के लिए आपको फिर चलना पड़ेगा उसी मैप में, और वो हमारा मैप था कौन, ये, ठीक है। देखिए आप देख चुके थे <coughs> सबरी या कोलाब, तो इसी में ना जब आप सुकमा आओगे तो आपको दो जलप्रपात पड़ेगा। एक पहला जलप्रपात है आपको कौन सा, रानी दरहा, और दूसरा आपके लिए एक जलप्रपात पड़ेगा गुप्तेश्वर। ये दोनों जो जलप्रपात हैं आपको पेपर में दस बार पूछ चुके हैं, तो आपको जब भी पूछा जाएगा रानी दरहा, आपको जब भी पूछा जाएगा क्या, गुप्तेश्वर, ये दो दोनों जलप्रपात है आपको कहाँ पड़ता है, सुकमा जिले में। तो आपको दोनों पूछता है भाई, कौन से नदी पर पड़ता है और आपके लिए कौन से जिले पे पड़ता है। तो आपको नदी याद रखना है कौन सा, सबरी या कोलाब नदी। आपको अगर जिला पूछेगा तो जिला याद रखना है कौन सा, सुकमा। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, <coughs> देखिए तो आपको याद रखना रानी दरहा, या आपको पूछा जाएगा इसी के साथ गुप्तेश्वर, तो आपको पूछे वो रानी दरहा या आपको गुप्तेश्वर, दोनों को दोनों कहाँ पे है आपके लिए, सबरी या कोलाब नदी पर, सबरी या कोलाब नदी पर। जिला आपको याद रखना है कौन सा, सुकमा जिला। तो आपको ये चीजें याद रखना चाहिए भाई। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको। अच्छा इसमें आंसर बताया था कि नहीं बताया था, अच्छा इसमें नहीं बताया था क्या, तो माना नदी में आपके लिए क्या आएगा, सरभंजा। आगे बढ़े क्या जी, अगला आपको याद रखना है क्या, सूची बनाओ बोल रहा है, सूची वन सूची टू, दो सूची दिया है, एक में जलप्रपात दिया है, दूसरे में नदी का नाम दिया, बोल रहा है सुमेलित करो। देखना है हमको एक आध याद है क्या। अच्छा गुप्तेश्वर, गुप्तेश्वर अभी थोड़ी देर पहले देखे थे क्या, कोलाब में, या इसी को बोलते हैं सबरी।
ठीक है जी। उसके बाद देख रहे हैं कौन सा, पवई, उसके बाद देख रहे हैं कोठली, उसके बाद देख रहे हैं कि अमृत धारा। तो याद रखना क से कोठली और आपको क से याद रखना है कन्हार, ठीक है जी। तो कोठली और कन्हार हो गया। उसके बाद देख रहे हैं कौन सा, अमृत धारा। तो एक नदी है आपके लिए हसदेव। ये हसदेव नदी का उद्गम कहाँ से होता है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कैमूर पर्वत, सोनहट तहसील, आपके लिए कोरिया जिला, यहां से उद्गम होता है एक नदी का जिसे हम क्या बोल रहे हैं जी, हसदेव नदी। ये हसदेव नदी पर दो जलप्रपात बनता है, ठीक है जी। इस जलप्रपात का नाम है, पहले का नाम क्या, अमृत धारा, और दूसरा एक नदी आता है, जो दूसरा जलप्रपात आता है वो है गांवर घाट। ये दोनों आपको पेपर में बार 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 पूछा जाता है। तो जब भी पूछा जाएगा अमृत धारा, जब भी पूछा जाएगा आपको गांवर घाट, आपको याद रखना है एक नदी, इसी को हसदो भी बोलते हैं, हसदो नदी भी बोलेगा तो कोई दिक्कत नहीं भाई, हम लोग हसदेव थोड़ा ना बोले, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, हसदेव नहीं बोले, हसदो। तो आपको हसदो नदी बोले, हसदेव नदी बोले, आपको याद रखना है अमृत धारा, आपको याद रखना है गांवर घाट। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, कोटली का से याद रखना है, कोटली का से याद रखना है क्या आपको, कन्हार। क्लियर जी। आपको याद रखना गुप्तेश्वर, थोड़े देर पहले बताया था क्या, कोलाब को ही क्या बोलते हैं, सबरी, और इसी में दो जलप्रपात बनता है, पहला गुप्तेश्वर और दूसरा क्या था आपके लिए <clears throat> रानी दरहा। अब आपके लिए ना एक कंफ्यूजन होगा कि सर रानी दरहा, रानी दरहा, ये रानी दरहा आपके लिए कहाँ है, सुकमा में। कौन सी नदी पर है आपके लिए, सबरी या कोलाब में। आप अगर घूमने जाओगे कहाँ, कबीरधाम, तो कबीरधाम जब घूमने जाओगे, भोरमदेव घूमने जाओगे, तो भोरमदेव के बाद जब आप नहाने जाओगे, एक डैम पड़ेगा सकरी, थोड़ा और आगे जाओगे ना <coughs> भोरमदेव आपके लिए अभ्यारण्य के अंदर में, तब आपको मिलेगा रानी दहरा। रानी दहरा जो है आपके लिए कबीरधाम में है भाई। तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आप पेपर पढ़ोगे और जाके मर जाओगे, केक ले कर दोगे, जिंदगी बेकार। तो ऐसे काम नहीं करना है भाई। पहली से बता रहा हूँ, रानी दरहा सुकमा में है, सबरी या कोलाब नदी पे है, और रानी दहरा अगर पूछेगा तब आपको बताना है कहाँ, कबीर धाम में। क्लियर जी, सब चीजों क्लियर कर रहा हूँ, टेंशन मत लीजिएगा आप। आगे चले क्या, याद रखना है आपको क्या, पवई, पवई का जो है ये आपके लिए किसका, चनान में। अब देखिए ये आपको क्या पड़ता है, <clears throat> कन्हार नदी। तो ये जो कन्हार नदी है, आप अगर आप इसको बनाओगे, सरगुजा बना जैसे, रैंडम बना दिया ऐसे, ये ये आपके लिए क्या हो गया, सरगुजा, ठीक है। आपके लिए एक नदी बनाना है हमारे लिए कौन सा, कन्हार। तो कन्हार जब ऐसे जाएगा, ये देखो ये आपके लिए नदी है कौन सा, कन्हार। ये जब कन्हार नदी निकलेगा ना तो इसी की एक सहायक नदी है, इसी नदी को बोल रहा है क्या, चनान। और दूसरा नदी कौन सा है, कन्हार। अब दोनों में एक एक जलप्रपात बनता है, तो पहले जलप्रपात को बोल रहा है कोठली। तो ये कोठली जलप्रपात आपको कहाँ पड़ता है, बलरामपुर में भाई। आपको जिला भी पूछता है तो याद रखते चलना है बलरामपुर। दूसरा याद रखना है क्या, चनान। चनान में क्या बनता है, पवई। ये भी आपको कहाँ पड़ेगा, बलरामपुर में। क्लियर जी, आपको याद रखना है। आगे आगे एक चीज है तो मैं आपको बता दिया था, कोठली और <clears throat> पवई। गुप्तेश्वर तो बता चुका था, सुकमा में था। याद रखना है आपको क्या, अमृत धारा और गावर घाट दोनों आपको कहाँ पड़ेगा, कोरिया जिले पर। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, तो आपके लिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए ए का हमको लेना है थ्री, तो ए का थ्री सही है। उसके बाद क्या याद रखना है, बी का फोर, तो बी का फोर। उसके बाद क्या याद रखना है, सी का टू, तो सी का टू। उसके बाद याद रखना है डी का वन, तो डी का वन। तो आपके लिए ऑप्शन ए क्लियर। क्लियर जी। तो आपको पेपर में ऐसे प्रश्न पूछे हुए भाई, तो चीजों को धीरे धीरे समझते चलना है और बढ़ते चलना है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको <clears throat> ताता पानी निम्न में से क्या है, एक झरना है, विष संग्रहण केंद्र है, औषधि गुणों वाला भूजल है, आपको याद रखना गुफा। तो ये क्या है, औषधि गुणों वाला गर्म जल है या भूजल है। ये क्या है, जमीन के अंदर से उबलता हुआ पानी निकल रहा है। और माना ये जाता है कि जिनको स्किन का प्रॉब्लम है, जिनको त्वचा संबंधी कोई प्रॉब्लम है, जैसे चर्म रोग हो गया, खाद खुजली, कई लोग को असादी की वजह से भी होता है, नहा नहीं रहे हैं हॉस्टल वाले लड़कों को लड़कियों को जान रहा हूँ, लड़के लोग तो दस दस दिन अगर घर से बाहर नहीं जाना रहेंगे तो नहाएंगे नहीं, गर्मी के दिन में नहीं नहाते कई लोग तो। और लड़कियों को तो बात ही पूछो भैया, फिर आपके लिए क्या है, परफ्यूम है, मेकअप है, इसी में जिंदगी निकल रहा है। कई लोग यही असाधिक चक्कर में आपके लिए खसू खजरी हो। अगर आपको ऐसा समस्या है, आप जाएंगे कहाँ पे, ताता पानी। तो ये ताता पानी कहाँ है करके पूछते हैं, आपको याद रखना है कहाँ, बलरामपुर पे। क्लियर जी, <coughs> आपको याद रखना है बलरामपुर पहले तो ये। उसके बाद याद रखना औषधि गुणों वाला गर्म भूजल है, तो क्या ही है भूजल। अब ये निकल कैसे रहा है देखिए, ये आपके लिए मान लो अर्थ सरफेस है, तो ये ऐसा अगर जमीन है, नीचे से क्या हो रहा है, पानी धीरे धीरे निकल रहा है और ये उबलता हुआ दिखाई देगा आपको। तो ये जो जल है इसी जल को बोला जा रहा है क्या आपके लिए औषधि गुणों वाला भूजल। ये आपके लिए पृथ्वी भाई ऐसे नॉर्मल। क्लियर जी, आपको याद रखना इसी में। और जो एक प्रश्न ये पूछेगा आपको कि राज्य का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट प्रस्तावित है यहीं पे। राज्य का पहला जियोथर्मल प्लांट जो है यहीं पे क्या है, प्रस्तावित है। और ये है देश का दूसरा, देश का दूसरा आपके लिए क्या है, जियोथर्मल पावर प्लांट है। और राज्य का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट है कहाँ पे, ताता पानी। और ताता पानी मतलब क्या याद रखना है आपको, बलरामपुर। क्लियर जी, चीजें ऐसे आपको डीपर होते होते जाता है। आपको देखना है विश्व संग्रहण केंद्र, तो आप एक जगह देखोगे तपकरा, ये तपकरा आपको कहाँ पड़ता है, जसपुर पे। <coughs> आपको पूछेगा स्नेक पार्क, स्नेक पार्क कहाँ प्रस्तावित है, तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ में स्नेक पार्क कहाँ प्रस्तावित है, तपकरा में, क्योंकि इसे बोला जाता है छत्तीसगढ़ का नागलोक। यही जो जसपुर है यहीं पे एक जनजाति है नागेसिया, जो अपने आप को क्या मानते हैं, नाग का वंशज मानते हैं, इसीलिए इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का नागलोक। आपको याद रखना स्नेक पार्क प्रस्तावित है कहाँ पे, इसी जसपुर के कहाँ, तपकरा पे। आपको इसी तपकरा को <coughs> और याद रखना है भाई क्या कि विश्व संग्रहण केंद्र है ये देश का दूसरा आपके लिए क्या है जी, विश्व संग्रहण केंद्र है। तो आपको याद रखना ये, मतलब आपके पास एक और क्या होगा, विश्व संग्रहण केंद्र होगा। तो ये है आपके लिए दूसरा विश्व संग्रहण केंद्र देश का है, लेकिन राज्य का पहला है। क्लियर जी। <clears throat> ये तो हो चुका है गुफा। आप मेरे कमेंट करके बताएं कि आपके लिए कुटुंबसर गुफा, कुटुमसर गुफा आपके लिए किस जिले से संबंधित है। दूसरा आपको मेरे को एक और बताएं कि आड़ापल्ली, आरापल्ली किस जिले से संबंधित है, आप बताएं नाड़ापल्ली। और आप मेरे चौथा बताएं कैलाश गुफा। ये चारों गुफा छत्तीसगढ़ के किस किस जिले से संबंधित हैं। क्लियर जी, आपको इन सब चीजों का जवाब देना है। क्लियर, तो आपके लिए प्रश्न क्लियर हुआ। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है आपको क्या, केंदई जलप्रपात किस जिले से संबंधित है। केंदई, लेडीज लोग ऐसी कुछ करते रहेंगे और कुछ हादई ऐसी बोलते कि नहीं बोलते, तो वो वाला हादई नहीं है, ये बोल रहा है केंदई। ठीक है, तो क से याद रखना केंदई, क से याद रखना कोरबा और क से याद रखना कटघोरा।
आपके लिए एक विकास खंड है, एक तहसील है कटघोरा। कहाँ पड़ता है? कोरबा जिले में। इसी कटघोरा के पास पड़ता है केंदई जलप्रपात। चूंकि आपको पूछा हुआ था इसलिए मैं बता दिया। आपको एक दो जलप्रपात का नाम पूछ रहा हूँ, आपको एक जलप्रपात का नाम बताना, राम झरना, पेपर में पूछा हुआ है किस जिले से संबंधित है। क्लियर जी? तो आपको मेरे को बताना है राम झरना। उसके बाद क्या लिखा है? बिलासपुर। बिलासपुर में आपको वाटरफॉल पड़ता है क्या? मेरे जान पहचान में नहीं है। हाँ, जांजगीर चांपा में पड़ता है आपको दमऊ दरहा। ये दमऊ दरहा <coughs> किस चीज के लिए प्रसिद्ध है, आप मेरे कमेंट करके बताएं। यहाँ अगर मूर्ति का खनन हुआ है तो किसकी मूर्ति पुरातात्विक मूर्ति के रूप में प्राप्त हुआ है? जगह का नाम है दमऊ दरहा। क्लियर जी? जिला है आपके लिए कौन सा? जांजगीर। आपको एक चीज और बताना है कि अगर यहाँ पे उत्खनन हुआ है तो वो क्या थे? जैन तीर्थंकर थे, जैन तीर्थंकर। तो वो कौन जैन तीर्थंकर की मूर्ति प्राप्त हुई है, आप मेरे कमेंट करके बताएं। क्लियर जी? उसके बाद लिखा है सरगुजा। सरगुजा से आपको तीन चार प्रश्न पूछता है। सबसे पहले तो हम देख चुके हैं कौन सा, सरभंजा जलप्रपात, ये पूछता है। आपको पूछता है टाइगर पॉइंट, आपको पूछता है वो फिश पॉइंट। ये दोनों भी जो जलप्रपात है वो कहाँ संबंधित है? सरगुजा से। और सरगुजा में हम एक दो चीज और पढ़ चुके हैं। सबसे पहले क्या, रामगढ़ की पहाड़ी। जो चीजें मैं पढ़ाया हूं वही पूछ रहा हूं भाई। रामगढ़ की पहाड़ी में आपको याद रखना सीता बेंगरा। अब ये सीता बेंगरा क्या है आप मेरे कमेंट करके बताएं। उसके बाद याद रखना आपको जोगी मारा की गुफा, कि ये जोगी मारा की गुफा क्या चीज है। अगर आप इतने सवालों का जवाब दे रहे हैं मतलब मैं ये समझूंगा आप ईमानदारी से तैयारी कर रहे हैं। क्लियर जी? तो आपको ऐसे चीजों को धीरे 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 आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। क्लियर जी? आपके लिए इसका आंसर रहेगा ए। क्लियर? तो आपके लिए आंसर है <coughs> ए, कोरबा या कटघोरा। क्योंकि कटघोरा नहीं दिया था, जिला आपको दिया था कौन सा, कोरबा। तो आपको ऐसे चीजों को धीरे धीरे पढ़ना है। आप बोले थे सर आप फास्ट पढ़ाते हो, तो मैंने कोशिश किया है कि मैं धीरे धीरे पढ़ाऊं। क्लियर जी? आप थोड़ा अपना साथ बनाए रखें, मैं आपका थोड़ा सा सहयोग करते रहूंगा, क्योंकि भाई सबका साथ और सबका विकास, सबका विकास और सबका विश्वास, उसके बाद आता है सबका प्रयास। क्लियर जी? तो आप निरंतर COCO के टीम के साथ पढ़ते रहिए, निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।